दोस्तों, यमन के हुतीज ने ऐसा खौफ पैदा कर दिया है कि अब फ्रांस भी दुम दबाकर पीछे हट चुका है। जी हां दोस्तों, इस वीडियो की सबसे बड़ी खबर यही है कि अमेरिका जिस गठबंधन को बनाकर यमन को आंखें दिखा रहा था, धमकियां दे रहा था, लेकिन यमन ने सीना तान कर अमेरिका की धमकियों को हवा में उड़ाते हुए कहा कि आकर तो दिखाओ, यहाँ पर समुंदर में ही तुम्हारी कब्र बना देंगे। अमेरिका को लग रहा था कि ऐसी धमकियां देंगे तो यमन वाले खामोश होकर बैठ जाएंगे, लेकिन यमन डट कर सामने खड़ा रहा। उसका नतीजा ये रहा कि सऊदी अरब और यूएई पहले से ही इस गठबंधन से बाहर हो चुके थे। ऑस्ट्रेलिया, स्पेन और मिस्र ने भी अपना नाम वापस ले लिया। और अब खबर आ रही है कि अमेरिका के सबसे बड़े हमदर्द फ्रांस ने भी इस गठबंधन से अपना नाम वापस ले लिया है। तो एक एक करके सभी देश अमेरिका के बनाए इस गठबंधन को छोड़ते चले जा रहे हैं। अभी कोई भी देश अपना युद्धपोत लेकर अमेरिका के साथ समुद्र में नहीं उतरा है। झुकती है दुनिया, बस झुकाने वाला चाहिए, इस कहावत को यमन ने सच साबित कर दिया है। अरे भाई, वो भी तो इंसान ही है। America, Israel, Britain, Japan, France, इनकी जो सेना है, है तो वो भी इंसान। जैसे हुतीज इंसान है, सऊदी अरब की फौज इंसान है, है तो सभी इंसान ही। बस फर्क ये है कि इन लोगों के पास थोड़े से ज्यादा एडवांस हथियार होते हैं, लेकिन अब तो किसी के पास हथियारों की कमी नहीं है। ईरान अच्छे अच्छे हथियार हुतीज को दे रहा है। उधर नॉर्थ कोरिया और रूस भी हुतीज का सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन लड़ने के लिए जो जज्बा चाहिए वो शायद अरब देशों के पास नहीं है। यमन के हुतीज जज्बे के साथ आगे बढ़ रहे हैं। इंसान वो भी हैं और इंसान ये भी हैं। फिलहाल समुद्री विशेषज्ञों की माने तो फ्रांस की नौसेना ने इस गठबंधन से अपना नाम इसलिए वापस लिया है क्योंकि फ्रांस की नौसेना यूरोपीय यूनियन के जहाजों को बचाना चाहती है। अगर फ्रांस इस गठबंधन में शामिल हो जाएगा तो हुतीज यूरोपीय यूनियन के सभी जहाजों को अपना निशाना बनाएंगे। हुतीज साफ कह चुके हैं कि हम इसराइल देश के अलावा किसी और देश पर अटैक नहीं करेंगे। और फ्रांस की नौसेना ने यही कहा है कि हम अपने यूरोपीय संघ के जहाजों को बचाएंगे, यमन के ऊपर हमले नहीं करेंगे, और ये कहते हुए अपना नाम वापस ले लिया है। दोस्तों देखते जाइए, एक दिन इसराइल और अमेरिका अकेले ही नजर आएंगे। दोस्तों यमन के सना में आज हजारों यमन के लोग इकट्ठा हुए हुतीज के समर्थन में अपने हाथों में बंदूकें लेकर और कहा कि आप हमें इजाजत दें, जहां कहेंगे वहां लड़ने के लिए तैयार हैं। अमेरिका ने जो धमकी दिया है ना, इस धमकी का हम पूरी तरह डट कर सामना करेंगे। हम अमेरिका से डरने वाले नहीं हैं। पूरा यमन उमड़ आया है हुतीज के साथ हथियारों को लेकर। दोस्तों आप अंदाजा लगा सकते हैं, अगर ये सत्तावन इस्लामिक देश जो है फिलिस्तीन को बचाने के लिए एक कदम भी ठीक से उठा दे तो अमेरिका और इसराइल की औकात नहीं है कि एक बम भी गिरा दे gaza के ऊपर। दोस्तों एक सर्वे हुआ सऊदी अरब के अंदर जिसमें ये पाया गया कि छियानवे परसेंट सऊदी अरब की जनता जो है वो ये चाहती है कि सऊदी अरब पूरी तरह से इसराइल का बायकॉट कर दे, सारे राजनयिक संबंध खत्म कर दे और जो भी इसराइल से लेना देना है, जो भी कारोबार है, सबका बायकॉट कर दे। सिर्फ चार परसेंट लोग ऐसे हैं सऊदी अरब में जो इस बात को नहीं चाहते हैं। मोहम्मद बिन सलमान के ही समर्थक होंगे वो जो ये नहीं चाहते हैं कि पूरी तरह से बायकॉट करे सऊदी अरब इसराइल का।
देखिए, अगर कुछ ना करें ये इस्लामिक देश सिर्फ इतना ही कर दें कि israel के जितने भी प्रोडक्ट हैं उन सारे प्रोडक्ट का बायकॉट कर दें, अपने देश में बैन लगा दें, तो israel औकात में आ जाए। israel का यही तो सोर्स ऑफ इनकम है। लेकिन युद्ध होने के बावजूद भी israel का कारोबार धड़ल्ले के साथ इस्लामिक देशों से चल रहा है। दोस्तों, एक और बड़ी खबर आपको बताना चाहता हूँ, gaza सीज फायर के लिए राजी नहीं हो रहा है, जबकि israel कह रहा है कि एक डील कर लो, हम अपने बंधकों को छुड़वा लें, हम कुछ दिन का सीज फायर करेंगे। लेकिन gaza कह रहा है कि नहीं भाई, परमानेंटली सीज फायर होगा और हमारी कुछ शर्तें भी हैं। तो दोस्तों, अब जो बॉल है ना वो gaza के पाले में है। अब gaza अपनी शर्तों को लेकर आगे बढ़ रहा है और उसका कहना है कि अगर israel उसकी शर्तें मानेगा तभी सीज फायर होगा, वरना कोई बात नहीं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या israel gaza की शर्तें मानेगा और सीज फायर करेगा या नहीं? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और आगे भी ऐसी नॉलेजफुल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। शुक्रिया।